ओम सिरी गने सायनम दोश्तो एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोश्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 30 जून रविवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन में स्रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकार हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सकें चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करत हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा जरूरी काम बनने से आज आपको लाबदायक अवसरों की प्राप्ति होगी रुकावा धन आज आपको वापस मिल सकता है अच्छी खबर मिलने के भी अने को योग बन रहे हैं उच्छ पदा दिकारी और बुजोर्ग वर्ग की किर्पा द्रश्टी आपके उपर रहेगी सभी काम सरलता से संपन होते हुए आज आपको प्रतीत होंगे साथी साथ आज आप अपनी कार्रे कुसलता के दम पर कई महत्मपूर कार्रे बहतरिन तर आगमन और हास परियास में समय व्यतित होना घर के माहुल को काफी खुसनुमा बना कर रखेगा अपने परिवार में ववस्ता बनाए रखने के लिए जो नियम और काइदे बनाए हैं वो वाके में काबिल तारीफ हैं इससे घर में अनुसासित माहुल रहेगा और बच्च अपनी पड़ाई की और एकागरचित रह पाएंगे आज रोजमरा की जिंदिगी से कुछ हटकर नया करने की सोचें इससे आपकी मानसिक और साररिक ठकान दूर होगी और एक नई उरजा का प्रभाव अपने अंदर आप महसूस करेंगे फाइनेंस से सम्मंदित महत्वपूर्ण निर्ने लेने के लिए आज के दिन आपके लिए बहुती उत्तम हैं दोस्तों आज का समय आपके लिए कुछ शकार अत्मक उपलब्यां लेकर आ सकता है अपने महत्वपूर्ण कारर को निबटाने में अपनी आज आप पूरी उरजा दिखा लगें आपके प्रियास अवस्द्स से ही सफल होंगे धर्म करम के प्रती हस्ता रहेगी दिल की अपिक्षा दिमाग से आज आप निर्णे ले भावुकता में आकर आपके निर्णे गलत हो सकते है शेयर मार्केट और रिस्क सम्दित कारों में आपके लिए लाबदाएक परिस्तितियां आज उत्पन हो सकती है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तों परिवारिक इस्तितियां आज तनाव पूर्ण हो सकती है परिवार में एक दूसरे के साथ ताल म चैल का आभाव हो सकता है अनावशक बातों को लेकर विवाद उत्पन होने की भी आज संभावना पाई जाती है किसी तरह के मन में भ्रह्म उत्पन होने से एक दूसरे के साथ कहा सुनी हो सकती है साथ साथ बच्चों की किसी नकार अत्मक गतिविदी के कारण आप में तनाव और क्रोध जैसी भवना उत्पन हो सकती है परंतु उनकी गलतियों को दोस्ताना पूर्ण तरीके से ठीक करनी की आप कोशिस करें इस से इस्तिती में जल्द ही सुधार आ जाएगा साथ साथ आप किसी पर विश्वास करने से पहले सभी पहलू पर अच्छे से विचार अवस्य कर लें आपकी भावुकता और उदारता का लोग आपका फायदा उठा सकते हैं दोस्तों के साथ अधिक मेल मिलाप भी सिर्फ समय की बरवादी ही कराएगा दोस्तों ध्यान रहे कि किसी भी निर्णे को लेने में बहुत अधिक समय लगाना हाथ में आई हुई उपलब्दियों को दूर कर सकता है अपनी वाणी और जिद्धी स्वभाव को नियंत रित रखे मामा पक्ष से किसी प्रकार की गलत फहमी आज उत्पन हो सकती है आपके प्रती दोंदी आपके बारे में आज कुछ अपवा फैलाने की कोशिस कर सकते हैं जिसकी वज़े से पडोसियों दोस्तों के साथ संबंद खराब हो सकते हैं किसी भी परिस्तितियों को सांतिपूर्ण तरीके से समझाएं गुस्सा करना समस्याओं को और बढ़ाएगा इसलिए अपने गुस्से पर थोड़ा सयम रखें साथ ही साथ दोस्तों कोई भी कार्य करने से पहले उस पर गंभीरता से सोच विचार करना आती आवश्चक हैं कोई बाहरी व्यक्ति जलन की भावना से आपके उपर बदनामी या आरोप की इस्तिति उत्पन कर सकता हैं साफधान रहीं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तों आज के दिन आपका जीवन साथी आपको हर काम में आपकी मदद देगा और आपकी हर बात को सुनेगा जिससे आपके रिष्टे में शकारतमक बदलाग आएंगी आपके प्रेम जीवन में चली आ रही समस्याएं खुद पे खुद आज समाप्त हो जाएंगी जह दोस्तों जीवन साथी का सकारतमक सयोग आपको आत्म बल और आत्म विश्वास प्रदान करेगा आपसी संबंदों में और अधिक नजदी की आएंगी बच्चों की किरिकारी संबंदित कोई सूचना मिलने से प्रसनता पूर्ण घर में वाता वरन रहेगा प्रेम संबंदों में भी और अधिक गंभीर ताएगी वैवाएक संबंद ठीक रहेंगे परिवारिक माहुल खुसनमा रहेगा किसी पुराने मित्र से मिलने से भी सुखद यादें ताज आँगी दोस्तों आज का दि हैं दोस्तों कारेच्छित्र में आपकी निगरानी अती आवशक है क्योंकि थोड़ी सी भी लापरवाई से महत्पपून ओर्डर आपके हाथ से निकल सकते हैं नोकरी पेसा व्यक्तियों को भी धहरे बनाकर रखना आवशक है क्योंकि उनके ओपर काम का अधिक बोज कारेच्छित्र में कुछ नीतियों में परिवर्तन लाने की आपको आवशकता है शहयोगियों और कर्मचारियों की गतिविद्यों को नजर अंदाज ना करें आपकी पीट पीछे आपको कोई नुक्सान पहुंचाने की कोशिस कर सकता है साजेदारी के व्यवसाय में पार दर्सिता रखना आपके लिए अति आवशक है किसी भी प्रकार के एनेतिक कारेच को करने से बचें क्योंकि इसका दुस्प्रिभाब आपके मान सम्मान पर पड़ सकता है साथिसाथ किसी अजनवी के साथ कोई भी डील फाइनल आप ना करें तो आपके लिए बहतर रहेगा दोस्तो साथिसाथ कारेचित्र में चली आ रही किसी भी प्रकार के दिक्कत को भी सांती पूर तरीके से सुल्जानी की आपको आवशकता है क्योंकि गुस्से और आवेस में आने से परिस्थितियां और बिगड सकती हैं अधिकारियों से भी बात चीत करते समय मानसिक व्यक्तियों को भी अपना टारगेट पूरा होने से प्रमोशन मिल सकता है जिससे उनका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको एशिडिटी और गैस की समस्या उत्पन हो सकती है ऐसे में अपने खान पान में आपको शैयम बना कर रखने की आवशक्ता है दोस्तो साथी साथ अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाई क्या है दोस्तो आज इसे निर्वत्र होने के बाद बरगत का एक पत्ता तोड़ें इसके बाद आप इस एक बरगत के पत्ते को साफ जल से या फिर गंगा जल से धोएं इसके बाद आप इस बरगत के पत्ते पर हल्दी से स्वास्तिक बनाकर भगवान शूर्यदेव का इसमान करते हुए बहते हु समस्त कश्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कंत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कारें बहुत यासनी से बनने लगेंगे दोस्तो भगवान शूरदेव कासिरबाद प्राप्तो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैस सूरदेव ववस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद